The ranveer show clips में आपका स्वागत है, जहां आप झट झट से बहुत कुछ सीख सकते हो। मम्मी से बात होती थी इस पूरे फेज में?
या आप सही आप सही पूछा था। मम्मी से बात कभी नहीं होती थी क्योंकि उस ज़माना में टेलीफोन का उपलब्ध नहीं था। हर रोज़ खाना खाने से पहले मैं एक, एक इनलैंड लेटर लिखता था। हर रोज़ एक इनलैंड लेटर लिखता था। चार साल शादी होने तक मैं चिट्ठी लिखता था मम्मी को।
मम्मी को?
वो प्रॉमिस करके आया था।
वाह।
और ये बहुत इमोशनल है। मेरी माँ अगर जिस दिन लेटर नहीं आया उस दिन उसको लगता है कुछ खराब है, वो कुछ प्रॉब्लम है। उसको क्या पता पुलिस में अपना पोस्टमैन सो गया, उसको बुरा लगता था।
<laughs>
तो it was a very emotional connect. तो मेरे मम्मी के साथ पोस्ट उसका उस ज़माने में तो टेलीफोन था भी नहीं है।
अपडेट्स देते थे आप लेटर में?
अपडेट देते थे। और मेरी माँ से मैं बहुत सारा चीज़ को तैयारी किया था। एक बार गया था दिवाली को, दिवाली को गया, अकेले बैठ कर मेरी माँ को बोला, मम्मी थोड़ा परेशान हो गई। बोलो क्या हुआ? एक महाराष्ट्रियन लड़की से मेरा प्यार हो गया। महाराष्ट्रियन लड़की प्यार हो गया, साइलेंट हो गई।
<laughs>
और पूछती हैं फिर मैं उससे कौन सी भाषा से बात करूं? उसको दुनिया क्या कहेगा वो डर नहीं था।
हम्म, हम्म।
समझ गया? तो ये थोड़ा तैयारी किया था। ऐसा तो <laughs> किसी महाराष्ट्र लड़की से प्यार तो नहीं हुई थी।
<laughs>
ये तमिलनाडु से आए आए इधर born and brought up in Bombay, हमारी गांव जात वाली थी सब, वो सब मैच था। नहीं तो मेरा फादर इन लॉ मेरा पीछे क्यों पड़ता है? लव मैरिज तो नहीं था ये।
पिताजी से लास्ट बात कब हुई आपकी?
एक्चुअली पिताजी बहुत तो होती रहती है। मेरा पिताजी को मैं शायद बराबर बताया नहीं है। वो अच्छा दिल से अच्छे थे, कुछ बैड हैबिट्स नहीं थे। इतना ही था कि उसको कहीं जाके नौकरी करने के लिए थोड़ा ईगो था और खुद कुछ बिजनेस करने के लिए कॉन्फिडेंस नहीं था। तो वो थोड़ा डर या, या थोड़ा डर गया ज़िंदगी में, तो वैसा ही रह गया।
सैंडविच हो गए।
लेकिन बहुत अच्छा था, किसी के से झगड़ते नहीं थे, बच्चे लोगों को सबको प्यार तो दिया है। उनसे मेरा पिताजी को मेरे साथ बॉम्बे में रहना था। और एक्चुअली क्या हुआ, <clears throat> थोड़ा इधर सीक्वेंस बता रहा हूँ। सबसे पहले एक चीज़ आपको बताता हूँ, चालीस साल मेरा परिवार में एक भी एक डेथ नहीं है, चालीस साल। उसके बाद मेरा फादर इन लॉ एक दिन सडनली हार्ट अटैक में गई, मेरी मदर इन लॉ छः महीने के बाद वो भी चली गई, और वो दो साल बाद मेरी माँ चली गई। सो ये तीनों एकदम हैट्रिक जैसा उड़ गए। और उसके बाद मेरी बीवी चली गई। अब ये स्टोरी में ये बीवी चली गई, ये कहीं लास्ट में आनी चाहिए, लेकिन आप जो बोला था तो फिर मैं जोड़ के बता रहा हूँ। फिर उसके बाद मैं मेरा पिताजी को मेरा साथ रखने के लिए सपोर्ट नहीं है, तो मेरे सिस्टर के पास था। तो मेरे सिस्टर के पास एक बार मैं मिलने के लिए गया था, उसने बोला मुझे बॉम्बे आना है। मेरे सिस्टर को पूछा नहीं उसको बॉम्बे ले ले मत जाओ, वो तुम्हें संभाल नहीं पाएगा, अभी सुमति भी नहीं है, मेरी मिसेस का नाम सुमति है, तुम लेके मत जाओ। फिर मेरा पिताजी के पास एक पेपर में लिख के दिया था, तो उसको जो मैं बोलता हूँ वो सुनाई नहीं देता था। जून पंद्रह तारीख को मैं आके आपको ले जाऊँगा। मई पंद्रह तारीख को चला गया। बहुत बुरा लगा, कुछ भी होने तो उसको आना चाहिए था, वो आ नहीं पाया, तो थोड़ा दुख था। और जब भी मेरी माँ आ, जाने से पहले एक साल पहले पूरा दुनिया भूल चुकी थी, उसको बोलता है डिमेंशिया।
डिमेंशिया।
तो जाके मैं बोलता हूँ माँ कौन है, तो वो थोड़ा कोई हॉस्पिटल में नहीं गए थे, कोई कुछ ज़्यादा पेन नहीं थे, लेकिन पांच लोग सेवन इयर्स एक थोड़ा ट्रेजेडी था। ये किसी ने पूछा नहीं है, मेरा स्टोरी में कहीं नहीं रहेगा, लेकिन थोड़ा दुखी बात था।
इस, इस सब को प्रोसेस कैसे किया आपने? वो भी ये पूरे बिजनेस करियर के बाद, इतना सब कुछ देखने के बाद।
जिंदगी चलती रहती है, आपको ने रोकने के लिए, आपको ने मोड़ने के लिए। बस अगर गुड लक है तो बहुत सारा गुड लक आता है, उसमें एक पंचुएशन आता है, फुल स्टॉप आता है, लोग आते हैं जाते हैं। तो इसमें सभी लोग सही उम्र में गए, मेरे बीवी थोड़ा जल्दी चले गए। That's one very big frustration for me, huge blow for my personal business aspect of life. तो that is the big challenge.
अभी भी प्रोसेस कर रहे हो उसे?
ऐसा है एक फीलिंग है कि वो मरा नहीं है, ऐसा एक दिन नहीं निकलता है उसकी याद नहीं है। और my children are also very young, तो हम कभी तीनों बैठते हैं, अगर माँ होती तो इतना पैसा वो देखा ही नहीं है, इतना बड़ा घर वो देखा ही नहीं है, इतना बर्तन किचन में देखा ही नहीं है। वैसा हम बार बार थोड़ा इमोशनल हो जाते हैं। But then we believe she is somewhere. मैं थोड़ा ट्वीट करता हूँ, ट्वीट में मैं मेरे बीवी से थोड़ा कम्युनिकेट कर लेता हूँ।
<laughs> दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर।
<laughs>
चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।